Hello guys, design show YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपका इंस्ट्रक्टर अनुकूल कुमार और आज की इस कमाल की वीडियो में हम कुछ ऐसा बनाने की प्रैक्टिस करेंगे। सो गाइस ये बहुत ही सिंपल है, बस थोड़ा सा ट्रिकी है। एंड गाइस यहाँ पर अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी बैकड्रॉप के ऊपर, जिसमें आपको सपोर्ट बहुत ही अच्छा रहा था, सो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो ऊपर आई बटन हाईलाइट हो रहा है, इस वीडियो के बाद जरूर एक बार उसको देखिएगा। वेल, यहाँ पर अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर ले सब्सक्राइब, बेल आइकन को दबा दे ताकि मेरे जो लेटेस्ट वीडियोस के अपडेट हैं वो आपको मिलते रहे। तो चलिए यहाँ पर हम बिल्कुल ही डिटेल में समझेंगे कि कैसे आप इसको बना पाएंगे। सो गाइज यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या करना होगा, एक रेक्टेंगल ड्रॉ करना होगा। सो रेक्टेंगल आप यहाँ पर देख सकते हैं, रेक्टेंगल आपको एक, अ, स्क्वायर बनाना होगा। टूल का नाम रेक्टेंगल है बट आपको यहाँ पर स्क्वायर बनाना होगा। सो, यहाँ पर कोई भी डायमेंशन में आपको वर्क करना नहीं बता रहा, आप कैसे भी जो भी डायमेंशन लेना चाहते हैं आप इजीली ले सकते हैं। सो गाइज यहाँ पर मैं इसको ऐसा रिवर्स फेस कर दूंगा और मेक श्योर आप इसको एक कंपोनेंट असाइन कर दें। सो गाइज कंपोनेंट असाइन करने से क्या होगा, अगर मैं इसकी मल्टीपल कॉपीज जनरेट करूंगा और किसी एक के अंदर मैं चेंजेस करूंगा तो वो सब में रिफ्लेक्ट होगा। और अगर आप ये चेंजेस नहीं देख पा रहे तो व्यू के अंदर जाना होगा, यहाँ पर मेक श्योर ये अनचेक हो आपका, फिर आप यहाँ पर सारे कंपोनेंट के चेंजेस एक साथ देख पाएंगे। सो गाइज यहाँ पर अब मुझे यहाँ पर क्या करना होगा कि सबसे पहले इस कंपोनेंट के अंदर मैं गया, यहाँ पर मैं टूल लेने जा रहा हूँ टू पॉइंट आर्क, और यहाँ पर मैंने पहला पॉइंट सेलेक्ट किया, दूसरा पॉइंट सेलेक्ट किया और यहाँ पर आपको थोड़ा सा ना बम्प देना होगा, बट मेक श्योर आप एक्सिस को लॉक कर ले। तो यहाँ पर मैं रेड एक्सिस को ऐसा लॉक कर लेता हूँ और छोटा सा ऐसा बम्प दे दिया। तो आपको समझ में आ रहा होगा कि मैंने इसको कैसे दिया। अब यहाँ पर जो भी आपका एक्स्ट्रा है वो आप यहाँ पर ऐसा निकाल दें। अब यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना है, इस लाइन को ऐसा सेलेक्ट करना है, मतलब जो आपका आर्क आपने डाला है उसको सेलेक्ट करना है। वापस से आप क्यू कमांड यानी कि रोटेशन को एक्टिवेट करेंगे। यहाँ पर मैं वापस से एक्सिस को लॉक करूंगा और यहाँ पर कंट्रोल क्लिक करके एक और कॉपी मैंने जनरेट कर दी। सेम आपको इसी तरीके से दूसरी साइड पर भी करना होगा। मेक श्योर आप अच्छे से सही से एक्सिस को लॉक कर रहे हो, जो कि हमारा मेन मोटिव है और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गाइस। जो भी आपके एक्स्ट्रा लाइंस आप उनको यहाँ पर ऐसा हटा देंगे और आपका मॉडल कुछ इस तरीके से यहाँ पर परफॉर्म दिखेगा, राइट। अब यहाँ पर आपको क्या करना होगा, because of हमारा ये एक कंपोनेंट है तो आप सिंपली यहाँ पर उससे सबसे पहले क्यू कमांड एक्टिवेट करेंगे सेलेक्ट करने के बाद, और यहाँ पर वापस से एक्सिस को लॉक करेंगे यूजिंग एरो की। यहाँ पर मैं ग्रीन एक्सिस पर गया और यहाँ पर 45 डिग्री पर इसको मैंने रोटेट कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पर मूव कमांड एक्टिव करेंगे जिसका शॉर्टकट एम होता है। मैं पहला कॉर्नर लूंगा, कंट्रोल क्लिक करूंगा और यहाँ पर मैंने ऐसा डाल दिया। आप चाहें तो इसको ऐसा पहले कर सकते हैं, जो कि बहुत ही आसान तरीका है। यहाँ पर वापस से मैं मूव कमांड एक्टिव करूंगा, कंट्रोल क्लिक किया, एंड पॉइंट पर गया, इंटू टेन मैंने कर दिया, जिससे कि इसके टोटल टेन कॉपी यहाँ पर जनरेट हो गए हैं, राइट। अब यहाँ पर मैं इसको थोड़ा सा ऐसा नीचे कर देता हूँ।
उसके बाद यहाँ पर मैं इसको दूसरी साइड पर भी रख दूंगा। सो उसके लिए यहाँ पर आप ऐसा कुछ कर सकते हैं। सो यहाँ पर जैसे ही आपका कुछ ऐसा बन जाता है, वापस आपको सेलेक्ट करना होगा एंड यहाँ पर मैं मूव कमांड एक्टिव करने के बाद इसको देख सकते हैं मैंने कैसे किया है, सेम आपको ऐसे ही करना है, राइट। इंटू टेन कर दूंगा। तो जिससे कि कुछ इस तरीके का आपका बैकड्रॉप तो डिजाइन हो गया, बट इसके बैक का डिजाइन है वो अभी हम जल्द ही बनाने वाले हैं, राइट। तो अब उसकी बारी है कि कैसे आपको वो पफ इसके अंदर करना है, बम्प कैसे डालना है। तो उसके लिए यहाँ पर आपको एक टूल डाउनलोड करना होगा, that is Curviloft tool. ये टूल का लिंक जो है मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप इसको सिंपली विंडो पर जाएंगे, यहाँ पर एक्सटेंशन मैनेजर पर जाना है, इंस्टॉल एक्सटेंशन पे क्लिक करेंगे और वो पर्टिकुलर आरबीजेड फाइल को सेलेक्ट कर लेंगे। सो गाइज अब यहाँ पर मैं क्या करने जा रहा हूँ, इस पर्टिकुलर कंपोनेंट में जा रहा हूँ। जैसे कि मैं आपको पहले बता चुका था, अगर आप एक के अंदर एडिट करेंगे वो तो सब में रिफ्लेक्ट होगा because of the component, right. Guys अगर ये video पसंद आ रही तो यार लाइक जरूर करना। एंड गाइज यहाँ पर अब मैं वापस से आ जाता हूँ पॉइंट पर। तो यहाँ पर इन फोर लाइंस को, फोर are को मैंने सेलेक्ट कर लिया है जो कि हमारे बम्प हैं। अब यहाँ पर मैं सेलेक्ट करने जा रहा हूँ कर्वी स्किन कंटूर टूल को। जैसे कि आप देख सकते हैं किस तरीके से ऐसा बम्प फेस क्रिएट कर सकता है ये। सो गाइज यहाँ पर मैंने सिंगल क्लिक किया और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका ये किस तरीके से बन गया है। सो गाइज यहाँ पर एक और पॉइंट को आपको ध्यान रखना होगा, because जब ये आपका Curviloft टूल यूज हुआ तो आपका यहाँ पर अगर आप नोटिस करेंगे ना तो आपके दो फेसेस यहाँ पर ये जनरेट किया है। मतलब एक तो आपका पीछे जो एज है वो तो ऑलरेडी है और एक यहाँ पर जो आपका मेन इंपैक्ट है वो। तो आपको ऐसा सेलेक्ट करना होगा, शिफ्ट क्लिक करके इस पे ऐसा क्लिक करेंगे ताकि आप जो एक्स्ट्रा आपका एज है इसको आप डिलीट कर पाए, है ना। Because अभी हम यहाँ पर एक सर्कल बनाने वाले हैं, because buttons हमें बनाने थे, राइट। सो यहाँ पर मैं बटन बनाने जा रहा हूं। अब अच्छे से देखेंगे किस तरीके से बनाते हैं बटन। सो आप किसी भी एक कॉर्नर पर चले जाएं, किसी भी एक कॉर्नर पे आप जा सकते हैं और कहीं पर भी एक सर्कल बनाएं, बट मेक श्योर वो एक एक्सिस में हो। सो जैसे आप देख सकते हैं वो जो अगर मैं बना रहा हूं तो ये सब में ऐसा एक साथ रिफ्लेक्ट हो रहा है because of the component, right. So यहाँ पर मैंने थोड़ा सा साइज छोटा कर दिया है, आप अपने अकॉर्डिंग इसको कर सकते हैं और बाद में भी कर सकते हैं ना। सो यहाँ पर मैं ऐसा बना दिया। बनाने के बाद यहाँ पर मुझे एक और बनाना होगा। सो यहाँ पर मैं ग्रीन एक्सिस को लॉक करूंगा और इन दोनों के सेगमेंट को मैं चेंज करने वाला हूं। अब सेगमेंट को मैं क्यों चेंज कर रहा हूं, बेसिकली इतनी ज्यादा डिटेल की रिक्वायरमेंट होती ही नहीं है बटन्स की, because ये बैकड्रॉप के अंदर बहुत छोटे लेवल पर होता है, राइट। तो मेक श्योर विंडो के अंदर जाएंगे, डिफॉल्ट ट्रे पर जाएंगे और एंटिटी इन्फो को चेकमार्क जरूर कर लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करना है, मुझे सेगमेंट्स को कम करना है। तो यहाँ पर मैं 14 एंटर कर रहा हूँ और सेम दूसरे वाले को भी आपको करना जरूरी है। सो यहाँ पर मैंने कर दिया 14।
यहाँ पर स्फेयर बनाने का बहुत आसान तरीका है, आप इसको ऐसा सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर मैं फॉलो मी टूल को सेलेक्ट किया और ऐसा क्लिक कर दिया। मेक श्योर आप इसको ऐसा रिवर्स फेस कर देंगे और इसके अंदर जो एक और सर्कल है उसको हटाने के लिए मैं यहाँ पर के वापस से प्रेस करूंगा, जिससे मेरे बैक एजेस दिखने स्टार्ट हो जाते हैं और इरेजर कमांड एक्टिवेट करूंगा, ई शॉर्टकट कमांड होता है। और जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके यहाँ पर जो बटन्स है वो यहाँ पर बन चुके हैं। अब बारी है इसको कलर प्रोवाइड करने की, तो यहाँ पर मैं एक कलर M02 ले रहा हूँ और यहाँ पर मैंने ऐसा डाल दिया। अब यहाँ पर भी हम कलर्स को असाइन कर सकते हैं एक मटेरियल को, तो यहाँ पर मैं VRay के मटेरियल्स को यूज कर रहा हूँ, VRay 5.1 में यूज कर रहा हूं, जिसकी बैच अभी परसों से स्टार्ट होने वाली है। अगर आपको स्टार्ट करना है वो ग्रुप क्लास तो ज्वाइन करना है ग्रुप क्लास, तो आप जो है मेरे को नीचे आ, मेरा व्हाट्सएप नंबर है, आप मेरे को वहां पर पिंग कर सकते हैं। एंड गाइज अगर आपको अपनी Modelling स्ट्रॉन्ग करनी है तो सिर्फ बेसिक से कुछ नहीं होता गाइज, बहुत रीजनेबल रेट यानी कि टू थाउजेंड रुपीज में थर्टी वीडियोज हैं, आप बिल्कुल बेसिक से प्रो लेवल तक सीख जाओगे, है ना, तो वो परचेज आप जरूर करना। सो गाइज यहाँ पर मैं इस पर्टिकुलर फैब्रिक बी जीरो वन को मैं जो है सेलेक्ट करूंगा। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर मैं इसको राइट क्लिक करके अप्लाई कर देता हूँ। मेक श्योर गाइज यहाँ पर ये बिल्कुल सही से अप्लाई हो, because काफी सारे फेस होते हैं और वो सही से अप्लाई नहीं होता। तो उसके लिए यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, आपके पास Fredo6 का टूल है, आप यहाँ पर थ्रू पेंट को यूज करेंगे, जैसे कि मैंने लास्ट video में भी बताया था। बट गाइज मेक श्योर आप उस पर्टिकुलर मटेरियल को सेलेक्ट जरूर रखें, है ना। सो यहाँ पर मैं बकेट टूल से पहले इस मटेरियल को एक बार सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब मैं वापस से थ्रू पेंट पर जाऊंगा और मैं ऐसा क्लिक कर दूंगा। सो ये बिल्कुल परफेक्टली यहाँ पर जो है अलाइनमेंट हो जाता है। और अब यहाँ पर बारी है एक रेंडर शॉट की, बट उससे पहले अगर आप एक और चीज नोटिस करें तो इसके अंदर क्या है ना अभी कि काइंड ऑफ इसके आ, मतलब एजेस जो है वो कटे हुए हैं ना, बिल्कुल इक्वल है, बट इस केस में तो आप देख नहीं पा रहे, तो उसको कैसे परफॉर्म करना है। तो यहाँ पर फिर से इसको करते हैं, एक बार इसको आपको ग्रुप बनाना होगा। अब इस ग्रुप के अंदर जाएंगे, कंट्रोल ए क्लिक करूंगा मैं, और इन सभी को सारा काम होने के बाद guys, yes point to be note out, सारा काम होने के बाद आपको एक्सप्लोड करना है, ठीक है। मैं एक और बार एक्सप्लोड करूंगा, हो सकता है यहाँ पर आपके पीसी में ये परफॉर्म करने में इसको टाइम लगे, इसीलिए यहाँ पर मैं आपको बोलता हूँ कि आप जो है सेगमेंट्स और अपने एजेस का काफी ज्यादा ध्यान रखेंगे, ठीक है। और जितना हो सके पहले आप इसको छोटे लेवल पर बनाएंगे ताकि आपको काम करने में आसानी हो। इवन अगर आपको याद हो, हमने जो रेक्टेंगल बनाने के बाद आर्क लिया था, तो वहां पर भी आप अपने सेगमेंट को कम कर सकते हैं ताकि यहां पर जब आप एक्सप्लोर करें तो आपका काम बहुत जल्दी हो सके। Because of the मेरा एक सौ चौबीस जीबी रैम है तो यहां पर ये बहुत ज्यादा फास्ट प्रोसेस करेगा, राइट। सो गाइज यहाँ पर आपको ये सब कुछ डिटेल में मैं बता रहा हूँ, अगर ये सब कुछ समझ में आ रहा है तो यार लाइक जरूर करना। सो गाइज आप देख सकते हैं ये इस तरीके से ऐसा हमारा बन चुका है, मतलब अलग-अलग जो था वो अभी एक साथ कंबाइन हो चुका है। अब आपको क्या करना है, डायरेक्टली जाएंगे कैमरा पे, पैरेलल पोजीशन को यहाँ पर ओपन करेंगे, व्यू पर मैं जाऊंगा और यहाँ पर, सॉरी कैमरा पर मैं जाऊंगा और यहाँ पर मैं इसको राइट पे क्लिक कर दूंगा, जिससे कि अभी ये बिल्कुल 2D हो चुका है गाइस, है ना। अब यहाँ पर एक Plugin रिक्वायर्ड होगा, Zorro टूल बहुत ही ज्यादा कमाल का है। मैं इसको हिट कमांड में से एक बोलता हूँ। यहाँ पर क्या करता है गाइस, ये टूल ना ऐसा कटिंग कर देता है। अब जैसा देख पाएंगे ना, अभी कुछ ही देर में आपके पास ऐसा कटिंग हो जाएगा, है ना। सो इसलिए मुझे बहुत ज्यादा पसंद है। इस तरीके से मैं यहाँ पर भी ऐसा कटिंग कर दूंगा एंड बस चारों तरफ से आपको यहाँ पर ऐसा एंड पॉइंट सेलेक्ट करना होगा और इसके हेल्प से आप ऐसा कटिंग कर देंगे, है ना। सो अगेन मैं इस पॉइंट से भी ऐसा कर देता हूं और जब चारों तरफ से हो जाए आप इजीली सेलेक्ट करेंगे और आपका सारा का सारा काम हो चुका है, राइट। अब यहाँ पर मैं इनको ऐसा बहुत बारीकी से ऐसा सेलेक्ट करूंगा और मैंने कर दिया डिलीट। सो बहुत प्रिसाइज वे में ये सब काम करना जरूरी होता है, तब जाकर आपकी Modelling में एक निखार आ पाती है, राइट गाइस। सो यहाँ पर अगर आपको ये सब कुछ पसंद आ रहा है और समझ में आ रहा है तो गाइस यार video को जो लाइक जरूर करें, है ना। सो गाइस यहाँ पर भी मैं सेलेक्ट करूंगा एंड अगर आपको और प्रिसाइज वे में करना है तो आप यहाँ पर वो भी काम कर सकते हैं। थोड़ा सा आपको क्लोज जूम करना होगा और यहाँ पर सेलेक्ट किया मैंने और डिलीट कर दिया, राइट। वेल यहाँ पर हो चुका है। आप जो है बहुत शार्प तरीके से करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। यहाँ पर वापस से मैं पर्सपेक्टिव पर आ जाऊंगा और यहाँ पर इसको मैं लेकर आ जाता हूँ ताकि मैं रेंडर कर पाऊँ। मैंने काफ़ी सारे लाइट्स जो थे वो ऑलरेडी यहाँ पर लगा चुका था। अब मेरी बारी है डायरेक्टली रेंडर करने की। सो यहाँ पर चलिए हम फटाफट से एक रेंडर टेक करेंगे इसका और दिखाता हूँ मैं आपको कि इसका इम्पैक्ट किस तरीके से यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। सो गाइज यस, यहाँ पर हम कुछ इस तरीके से लाइटिंग को थोड़ा सा अप एंड डाउन कर दिया मैंने। अब गाइज यस तबाही शुरू करते हैं। सो यहाँ पर मैं डायरेक्टली रेंडर पे क्लिक कर रहा हूँ। अगेन अगर आप VRay क्लासेस ज्वाइन करना चाहते हैं गाइज, लॉकडाउन का अपॉर्चुनिटी बिल्कुल फायदा उठाना चाहते हो तो गाइज यहाँ पर मोस्ट welcome है। सो गाइज जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पर जो हमारा पफ है किस तरीके से दिख रहा है और यहाँ पर हमने ईजिली बना लिया है। यहाँ पर अगर आपको रीसाइज करना है अब कोई मसला नहीं है, आप ईजिली यहाँ पर जितना चाहे बड़ा लेना चाहते हैं बड़ा ले सकते हैं, बट यहाँ पर ध्यान रखना आप डायगोनल वे में चूज करें इसको और देख सकते हैं साइज इस तरीके से बड़ा हो गया। अगर आप पफ को भी बड़ा छोटा करना चाहते हैं ये देख सकते हो मैं बड़ा कर पा रहा हूँ एंड अगर आपको और छोटा करना है तो यहाँ पर आप और छोटा कर पा रहे हैं। सो गाइस ये सब करना बहुत ही आसान है बट थोड़ा सा ट्रिकी होता है ना, तो आपको यहाँ पर एक प्रोफेशनल की जरूरत पड़ती है और ये फुलफिल हो जाएगी आपके कोर्स लेने के बाद। सो गाइज वंस अगेन आपको अगर ये video पसंद आई तो यार अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, यूजफुल लगी हो तो यार लाइक जरूर करना और अपना इंपॉर्टेंट फीडबैक यानी कि कमेंट जरूर करें। जब तक ले चलते हैं, be safe, thank you for watching this video, keep supporting, good bye.